नमस्कार ब्यूटिफुल हमेशा हिंदी चानल में मैं किरिन आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपको कमल ककडी के बहतरीन फाइदे मन फाइदे बताओंगी तो सबसे पहले दोस्तों आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो तो आईए हम देखेंगे कमल ककडी के हमारे स्वास्ते के लिए क्या-क्या फाइदे है वैसे तो कमल ककडी का सेवन बहुत कम किया जाता है बहुत कम लोग इसे पसंद करते है पर ये हमारे स्वास्ते के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है क्योंकि इसके अंदर होता है विटामिन, मेंडिल, पोटाशियम, आईरिन और जिंग ये सारे महतोपूर्ण जो तत्व है जो हमारे शरीर के लिए काफी फाइदे मन्द होते है वो सारे कमल ककडी में पाई जाते है कमल ककडी के आप सबजी बना सकते है, कमल ककडी की अचार बना सकते है कमल ककडी के बहुत सारी चीजे खाने के लिए बन सकती है अगर आप इसे सेवन करें सही से तो आपके स्वास्ते के लिए काफी फाइदे मन्द हो सकती है तो आईए इस वीडियो को देखेंगे तो सबसे पहला मैं फाइदा आपको बताऊंगी कमर दर्द के लिए कमर दर्द में राहर पाने के लिए कमल ककडी का बहुत अच्छा फाइदा हो सकता है इसके लिए आपको कमल ककडी का पाउडर 100 ग्राम लेना है कमल ककडी का पाउडर आपको ऑनलाइन या अगर आप कही ढूंडेंगे तो अराम से मिल जाएगा इस पाउडर को आपको उबाले हुए दूद के अंदर मिलाना है और इसका सेवन करना है 15-20 दिनों तक अगर आप दूद के साथ इस पाउडर का सेवन करते है तो आपके कमर दर्द में काफी अराम मिलेगा इसका दूसरा फाइदा है अस्तमा दूर करने के लिए फेफडों की जितनी भी समस्याए है अगर आप कमल ककड़ी खाएंगे तो उसकी मदद से फेफडों की समस्याए हॉल हो जाएंगी साथी साथ अस्तमा जैसी बिमारी भी इसकी वज़े से ठीक हो सकती है इसलिए आपको कमल ककडी का रस पीना है या फिर कमल ककडी को कदू किस करके उसे खाना है अगर आप ऐसा नियमित करते हैं तो आपको अस्तमा जैसी बिमारी में भी काफी अराम मिल सकता है इसके बाद मैं आपको बहुत सारी चीज़े बताऊंगी कमल ककड़ी के बारे में कमल ककड़ी में खनी जो की जो मात्रा है वो भरपूर जादा होती है साथी साथ ये बहुत अच्छा स्कुरोत माना जाता है विटामिन C का जिसकी वज़े से immunity system जो है वो strong बनती है आपको दिन भर में जितने भी विटामिन्स चाहिए होते हैं वो सारे विटामिन्स लगभग कमल ककड़ी में मिल जाते हैं इसलिए अगर आप हमेशा कमल ककड़ी का सेवन करेंगे तो आप हमेशा स्वस्त रह सकते हैं इसे खाने से हड़ी अभी मजबूत हो जाती है साथी साथ इसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में फाइबर होता है जिसके वज़े से ये कोलिस्ट्रॉल लेवल को भी कंट्रोल में रखता है तो ये थे बहुत सारे फाइडे कमल ककड़ी के मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ इस महत्रोपूर्ण वीडियो को ज़रूर शेयर करें और साथ ही साथ मैं आपको मिलूँगी अगले वीडियो में तपता के लिए धन्यवाद